यार चलो करते हैं पुस्पा मूवी का थोड़ा सा रिवाइंड थोड़ा सा पीछे जाते हैं पुस्पा के बारे में बात करते हैं पुस्पा 2 के थोड़े से हम बात करेंगे कि हमको पुस्पा 2 में क्या देखने को मिल सकता है हमारी जो अंदर से उम्मीदे पुस्पा 2 के लि स्टोरी आपको पता ही है अगर नहीं है तो फिर हम बता देते हैं वैसे किसको नहीं पता होगा सबको पता है हमारे पुस्पा भाव एक गरीब इनसान होते हैं बट अकड़ बहुत होती है बहुत अकड़ होती है चंदन का बिजनस तो बादने स्टाट करते हैं उससे पहले लगा करके अपना जोल लगा करके अपना दिमाग लगा करके ठीक है वो चंदन किया बिजनस का एक अपना यह एंपायर खड़ा करते बहुत सारे गुंडे मवाली डॉन से उनका सामना होता है बट सारे ही डॉन इसकी लाइवर नीकलते विकोज हमारे जो पुस्पा भाय आणा वहीं फायर रहते तो भाई यह सिंपल्सिस की कहान यह उनकी लाइफ में कस्री वल्ली जैसी बहुती यूटीफुल सी उनकी वाइफ भी जिंकी लास्ट बहुति है पहले तो उनकी गल मेख बनती है पहले तो इस मुवी के स्टोरी में एक और इंट्रेस्टिंग चीज यह है कि बाई पुस्पा भाव का एटिट्यूट बहुत खतरना होता है बंदा जुकता नहीं है जुकता नहीं है पुरे पुरे मुवी में जुकने वाला वो जो स्टाइल है वो तो इतना पॉपिलर हुआ इतना पैंडिया लेवल पर बना भी नहीं था यह आपको सिधा बता रहो इसका बेकार नहीं होता है एक इसा बुवी जो कि बाई पैंडिया पर दुनिया ने पसंद पुस्पा दर राइस मोवी था एंडर लूर ने तबाही मचा दिया इन हिंदी एलसो तो भाई पुस्पा दर सबसे पहली जो अच्छी चीस्ती वो थी इसका जो मास जिस तरीके से स्मिदस अलूर जो एक्टिंग था वह बहुत ही जबर्दस था नमबर वन दूसरा इस मुवी के डायलोक्स भाई जो डायलोक्स उसके लिखे गए थे वह बहुत ज्यादा पॉपिलर हुए पुस्पा ना ट्यूब पे हर जगे हर जगे बाई यह पुस्पा भाई डायलोक्स चल रहे थे उनका वो जो एक्टिंग है यह वाला बहुत पॉपिलर हुआ बहुत ज्यादा बड़े-बड़े से लेके क्रिकेटर से लेके रेसलर से लेके सबने इसके उपर यार अपना एक अलगी बाई जाए वह रिल क्रियाट कर दिया था अलेगे सिंग कर दिया था इतना फेमस हुआ था ये ये एक और बड़ी चीज थी इस मूवी के दर इसके सौंग बहुत ज्यादा पॉपिलर हुए चाहे वह उसका इटम सौंग और चाहे वह पुस्पा भाव का लव सौंग और ठीक है इसे म्योजिक में फाल्ड वी फॉब्लिक को कई प्रॉबलम नहीं था विकोस पॉब्लिक को चाहिए क्या एंटरेंट्पेंट्पिक सिर्फ लिए नहीं पॉप्लिक को मिला पॉब्लिक ने इसकी जो बुरी चीज थी उसको वी भाई एक से खिया कि चलो ठीक है कोई बात नहीं नेक्स टाइम आओ गे तो पैन इडिया ऊपड़ी बना खर के लाना तो बाते पुस्पा धर रूल के ऊपर ठीक है राइस के बारे में बात होगे थोगा अब बाते हैं रूल के ऊपर कि भाई क्या सीन वने मला रूल के अन पुस्पादर रूल के VFX के सामने यह मैं आपको लिख करके बता रहा हूं और दूसरा पुस्पादर आइसके तर इमोशन सितना नहीं था वो ठीक है वो बाप बेटे का वगेरा बताया था माँ बेटे का बताया था बट उसको इमोशन नहीं बोलते पबलिक के आखों में सबसे बड़ी आएक हाइलेट चीज हो सकती है जो कि इसके टीजर के अंदर हमको देखने को मिलिए जब पुलीस पकड़के ले जाती है वह पुस्पादा नहीं तब पता चलता है कि वह पुस्पादा ने कितने उस गाउं के अंदर कितने लोगों का मदद किया हुआ है तो वो जो एंगल क्रियेट होगा इस मूवी के अंदर भाई वो पब्लीक को रुलाएगा और वो जो इमोसनल एंगल है न वो मैं आपको लिख करके दे रहा हुआ मज़ेदार होने वाला है इस मूवी का सबसे बड़ा हाइलाइट इस मूवी का इमोसन्स ही होने वाला है यह मै बड़ी बात मूवी बनना बाद में चालो हुए थी सबसे पहले इसके सौंग के उपर काम हुआ था क्योंकर डाइरेक्टर सू कुमार को पता है उसको पता है कि मेरी जो मूवी इतनी बड़ी हीट हुई थी सबसे जादा हीट हुए थे तो उसने पुस्पा धरूल जब ब बहुत मेनत करनी पड़ी कि पुस्पादरा इसके सौंग बहुत ज्यादा ब्लोगबास्टर हुए थे या तो उसके ऊपर अगर बनाना है तो मेनत उतनी लेगेगे उन्होंने की भी है इस बात को समझो आप लो तो भाई मज़ा आने वाला है एंड सबसे बड़ी बाद हो जो पुल चांसे फुल चांसे स्री वल्ली की डेट होना ऑल्मॉस्ट नाइंटीन परसंट पका है यह मैं लिख करके दे रहा हूं आप लोगो 99 परसंट पका है वह इमोस्थल एंगल क्रियाट करने के लिए कहानी में ट्यूस्ट लाने के लिए एक अपना एक रिवेंज लेने क एक और एंगल बन रहा है ना कि ओ फिफ्टीन अगॉस्ट को रेलीज वुर रही है तो सामिदेग बॉल्यूड की मुवी भी आई थिंग वह सिंगं जो आ रही है ठीके तो मेरे को लग रहा है कि यार मेरे को लग रहा है कि सिंगम को थोड़ا सा भाग जाना चाहिए रuisच की कि पूस्पाधर राईस उसको सक्सज जो मिली थी व एक अलगी थी तो पूसपा दरूल देखने के लिए बहूत तो मेरे को लग रहा है कि अगर से टक्कर हुई तो यह टक्कर के अंदर साउथ की पुस्पा दरूल बॉलीवुड की वह सिंगा मगें जो भी उसको आराम से मारते की पटक देगी इसा मेरा मन बाकि आप लोग क्या सुचते हो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बत लोग यू